सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन जरूर प्रेस करें, जिससे आपको लेटेस्ट फाइनेंस video का नोटिफिकेशन मिल जाए। नमस्कार, मेरा नाम मुकुल है और Asset Yogi में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस video में हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं जो है EPF। EPF यानी Employee Provident Fund। अगर आप किसी कंपनी में सैलरी पे काम करते हैं, मतलब आप कोई Employee हैं, तो आपका हर महीने कुछ ना कुछ पोर्शन pf की फॉर्म में जरूर कटता होगा। कुछ कंपनीज में ये फिक्स्ड होता है अमाउंट अट्ठारह सौ रुपए महीना, कुछ कंपनीज में ये सैलरी का बारह परसेंट कटता है और कुछ कंपनीज में ये ऑप्शन दे दिया जाता है एम्प्लॉइज को कि आप अट्ठारह सौ रुपए पर मंथ कटवा सकते हैं या तो अपना, या फिर आप अपना बारह परसेंट सैलरी का कटवा सकते हैं। तो हमारे लिए कौन सा ऑप्शन बेटर है, क्या इसके रूल्स हैं सारे, वो सारे हम इस video में डिस्कस करने वाले हैं। EPF के benefits देखेंगे, विड्रॉल प्रोसेस देखेंगे, ये calculation कैसे होती है EPF की, जिसके ऊपर काफी कंफ्यूजन है। तो ये video हेल्पफुल होने वाला है किसी भी Employee के लिए, यानी कि जो कोई भी कहीं पे काम करता है किसी कंपनी में, कंपनीज के लिए जिनको ये EPF काटना होता है, और साथ में जो प्रैक्टिसिंग सीएज हैं उनको भी ये फायदा करेगा। तो आप इस video में बने रहिए। सबसे पहले हम बात करते हैं EPF की Applicability की। तो कोई भी कंपनी जिसके अंदर बीस से ज्यादा एम्प्लॉइज हैं उसको EPF काटना होता है, मतलब एम्प्लॉइज का कुछ पोर्शन काटना होता है और कुछ अपनी तरफ से डिपॉजिट करना होता है एक pf account के अंदर। और ये जो भी Employee जिसकी सैलरी पंद्रह हजार से कम है उसके लिए कंपलसरी है। पंद्रह हजार से ज्यादा की सैलरी है तो उसके लिए कंपलसरी नहीं है, लेकिन ज्यादातर कंपनीज ये फैसिलिटी सारे ही एम्प्लॉइज को दे देती हैं। और ये फैसिलिटी जनरली कंपनीज क्यों देती हैं? क्योंकि EPF के काफी benefits हैं। लॉन्ग टर्म के अंदर आपकी रिटायरमेंट प्लानिंग हो जाती है। यहाँ पे benefits क्या-क्या है? पहली बात, आपको interest rate काफी अच्छा मिल जाता है। आठ से नौ परसेंट का आप interest rate यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। करंटली ये eight point six five percent चल रहा है। हर क्वार्टर में ये चेंज होता रहता है, तो आप लेटेस्ट रेट जान सकते हैं। आप ऑनलाइन सर्च करेंगे तो आपको लेटेस्ट रेट मिल जाएगा। दूसरा इसका बेनिफिट है कि ये जो रिटर्न्स होते हैं आपके, ये टैक्स फ्री होते हैं। तो EPF ट्रिपल ई कैटेगरी के अंदर आता है, एग्जेम्प्ट एग्जेम्प्ट एग्जेम्प्ट, यानी कि जितना आपने इन्वेस्टमेंट किया वो भी टैक्स फ्री है, उस पर भी कोई टैक्स नहीं लगता है। एट्टी सी के अंदर आपको इन्वेस्टमेंट का बेनिफिट मिल जाता है। डेढ़ लाख तक की जो आपकी एट्टी सी के अंदर लिमिट होती है वो टैक्स बेनिफिट आप EPF का भी क्लेम कर सकते हैं। दूसरा, जितने भी आपके रिटर्न्स होते हैं interest rate, तो during the course of investment उस पर भी कोई टैक्स नहीं लगता है। फाइनली आप जितना अमाउंट विड्रॉ करते हैं रिटायरमेंट पे उस पर भी कोई टैक्स नहीं लगता है। अब क्योंकि आपको interest rate भी काफी अच्छा मिल रहा है, टैक्स सेविंग्स भी हो रही हैं और साथ में रिस्क भी बहुत कम है क्योंकि यहाँ पे आपको गवर्नमेंट की बैकिंग भी मिल रही है, इसीलिए EPF एक काफी अच्छी इन्वेस्टमेंट हो जाती है। और दूसरे कुछ benefits की बात करूं तो यहाँ पे आपको इंश्योरेंस भी मिल जाती है। अगर EPF लेने वाले की डेथ हो जाती है बाई चांस तो फैमिली को पूरा रिलीफ मिल जाता है, वो जितना भी अमाउंट होता है वो पूरा कॉर्पस वो फैमिली को मिल जाता है। और EPF का एक और बेनिफिट है कि ये यूनिवर्सल एक्सेस है, uan नंबर मिलता है, एक यूनिवर्सल एक्सेस नंबर जिसे हम कहते हैं। तो EPF account आपको खाली एक ही बार खोलना होता है। अगर आपने कहीं पे भी जॉब करी है, वो वाला जो भी आपका EPF account खुला है उसी को आप ट्रांसफर करा सकते हैं।
और हाँ, टैक्स सेविंग में मैं एक चीज और बता दूं आपको, अगर आप पांच साल से पहले निकाल लेते हैं, अगर आपका EPF account पांच साल से कम का है और आप अपना पैसा विड्रॉ कर लेते हैं किसी भी रीजन से, तो आपको टैक्स benefits नहीं मिलते हैं। आपको वहां पे जितना भी आपका अमाउंट होगा उस पे आपके टैक्स स्लैब के हिसाब से इनकम टैक्स लग जाएगा। तो बहुत लोग जब जॉब छोड़ते हैं तो उस टाइम पे वो अपना पूरा pf अमाउंट निकाल लेते हैं। तो अगर आपके पांच साल नहीं हुए हैं जॉब के, यानी कि उस EPF account की कंटिन्यूटी पांच साल की नहीं है, तो आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। आइडियली आप अगर अपनी जॉब चेंज कर रहे हैं तो आप सेम EPF account अपना ट्रांसफर करा सकते हैं अपने दूसरे Employer के पास। अब EPF में हमारा कितना पैसा कटता है, Employer अपना कितना पैसा डालता है, ये calculation समझने से पहले एक बार हम क्विकली विड्रॉल प्रोसेस और समझ लेते हैं। अगर हमें पूरा पैसा चाहिए EPF का तो वो हमें मिलता है रिटायरमेंट पे। रिटायरमेंट यहाँ पे कंसिडर की जाती है 58 इयर्स एज की। तो 58 इयर्स की एज में आप 100% पैसा निकाल सकते हैं EPF account और EPS account दोनों में से। दो तरीके के अकाउंट मेंटेन होते हैं यहाँ पे, एक होता है Employee Provident Fund और दूसरा होता है Employee Pension Scheme, जिसे हम EPS कहते हैं शॉर्ट में। अब इसके अंदर कितना कितना पैसा जमा होता है वो भी हम जल्दी ही बात करेंगे। और दूसरा, रिटायरमेंट से पहले यानी कि आप 58 इयर्स से पहले कुछ पैसा निकालना चाहते हैं तो आप 57 इयर्स की एज में 90% तक का पैसा निकाल सकते हैं। उसके पहले आप कुछ इमरजेंसीज के अंदर ही पैसा निकाल सकते हैं, जैसे कोई मेडिकल इमरजेंसी हो जाए, अगर आपको हाउसिंग लोन की रीपेमेंट करनी है, कोई मकान खरीदना है, कोई जमीन खरीदनी है, बच्चों की शादी करनी है, किसी भाई बहन की शादी, या आप अपनी खुद की शादी के लिए भी पैसा निकाल सकते हैं। लेकिन ये जो सारे पार्शियल विड्रॉल हैं ये सब आप पांच साल के बाद ही कर सकते हैं और इसके अंदर भी अलग-अलग क्लॉजेज हैं। कुछ केसेस में आप पांच साल के बाद पैसा निकाल सकते हैं, कुछ केसेस में आप सात साल के बाद और कुछ केसेस में आप दस साल के बाद पैसा निकाल सकते हैं। लेकिन हाँ, हंड्रेड परसेंट पैसा नहीं निकाल सकते हैं। यहाँ पे जनरली आप फिफ्टी परसेंट अप टू फिफ्टी परसेंट या अलग-अलग कुछ क्लॉजेज बने हुए हैं, उतना ही पैसा निकाल पाएंगे। हाँ, एक केस के अंदर आप हंड्रेड परसेंट पैसा वापस निकाल सकते हैं और वो है रेजिग्नेशन। अगर आप कोई कंपनी छोड़ देते हैं और दो महीने से ज्यादा हो जाते हैं आपकी अनएम्प्लॉयमेंट को, तो आप सारा पैसा वापस निकाल सकते हैं। लेकिन यहां पे आपको एक बात का ख्याल रखना है, अगर आपके EPF account को पांच साल नहीं हुए हैं कॉन्टिन्यूअस, तो आपकी टैक्स लायबिलिटी बन जाएगी, जैसा मैंने आपसे पहले बात करी। तो इसीलिए अगर आपकी मान लीजिए अनएम्प्लॉयमेंट चल भी रही है और आपको पैसों की सख्त जरूरत नहीं है, तो बेटर यही है कि आप अपना ये EPF account कंटिन्यू करें। आप अगर कहीं पे दूसरी जगह जॉब करने जाते हैं तो ये EPF account as it is transfer हो जाता है। चलिए अब हम calculation समझ लेते हैं कि EPF का contribution कितना हमें खुद देना होता है, कितना कंपनी को देना होता है। सबसे पहले हम EPF से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बातें जान लेते हैं। पहली बात तो EPF मैंडेटरी है अगर एम्प्लॉइज बीस से ज्यादा हो जाते हैं किसी भी कंपनी के। और हाँ, अगर EPF रजिस्ट्रेशन करा लिया है किसी कंपनी ने ऑलरेडी और फ्यूचर में बीस से कम हो जाते हैं एम्प्लॉइज, तो ऐसी कंपनी को भी EPF account मेंटेन करना जरूरी है। दूसरा, जितने भी एम्प्लॉइज की सैलरी पंद्रह हजार से कम है, पंद्रह हजार तक या पंद्रह हजार से कम है, उनके लिए ये EPF account खोलना मैंडेटरी होता है। और ये जितनी भी calculation होती है EPF account की, ये होती है सैलरी पे। और सैलरी यहां पे क्या कंसिडर होती है? बेसिक सैलरी प्लस डीए, यानी कि डियरनेस अलाउंस। इसको हम सैलरी मानेंगे। अब हम जितनी भी calculation करेंगे वो हम इस सैलरी को मान के ही चलेंगे, बेसिक प्लस डीए की हम बात करेंगे। प्राइवेट कंपनीज में ये डीए जनरली नहीं होता है, तो यहाँ वहां पे आपका ये बेसिक सैलरी ही काउंट होएगी।
और गवर्नमेंट कंपनीज के अंदर, गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर मैं कहूंगा तो वहां पे बेसिक प्लस आपका डीए टोटल कैलकुलेट हो जाएगा EPF calculation के लिए। Employee और Employer को इक्वल contribution डालना होता है। Employee का जितना पैसा कट रहा है उतना ही पैसा कंपनी को या कोई भी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन को अपनी तरफ से डालना होता है और वो पैसा pf account के अंदर जाता है। अब ये कितना पैसा डालना होता है ये बात करते हैं। तो Employee का नॉर्मल केस में जिसकी भी 15,000 से कम सैलरी है, एम्प्लॉइज 20 से ज्यादा हैं, उस केस में 12% कटता है सैलरी का। सैलरी हमने क्या बात करी है, ये बेसिक प्लस डीए, तो इसका 12% आपका कटता है पैसा एज एन Employee. और Employer यानी कि आपकी जो भी ऑर्गेनाइजेशन या कंपनी है वो भी अपनी तरफ से 12% डालती है, लेकिन वो 12% दो अकाउंट्स के अंदर डिवाइड हो जाता है। EPF account होता है यानी कि Employee Provident Fund, उसके अंदर जाता है 3.67%। EPS account यानी कि Employee Pension Scheme, इसके अंदर जाता है 8.33%। ये हो गए 12%, तो Employee ने 12% डाला, Employer ने 12% डाला। इसके अलावा 1% के एक्स्ट्रा चार्जेस देने होते हैं Employer को, तो Employer एक तरीके से 13% दे रहा है यहां पे। तो अब ये 13% में बाकी का 1% क्या है, 0.5% देना होता है ईडीएलआई में। ईडीएलआई यानी कि Employee Deposit Linked Insurance। तो ये जो आपकी EPF और EPS हो रही हैं, इनकी इंश्योरेंस करानी भी जरूरी है, ये वाला पैसा भी आपका Employer ही देता है। और 0.5% के आपके EPF एडमिनिस्ट्रेशन चार्जेस लग जाते हैं और ये भी पैसा Employer ही देता है। पहले ये 0.65% होते थे, अभी जून 2018 से ये 0.5% हो गए हैं। तो ये तो हमने कर लिया नॉर्मल केस की बात, जहां पे Employee स्ट्रेंथ किसी कंपनी की या किसी ऑर्गेनाइजेशन की 20 से ज्यादा की है। कुछ कंपनीज की मान लीजिए Employee स्ट्रेंथ 20 से कम आ जाती है तो उनको खाली 10% ही काटना होता है Employee का और 10% ही Employer को जमा करना होता है। 10% अगर Employer को जमा करना है तो 8.33% तो EPS में ये तो देखिए पोर्शन फिक्स्ड है, बाकी का बचा 1.67% ये चला जाता है आपका EPF के अंदर। अब ये जो 10% है खाली लेस देन 20 एम्प्लॉइज की ऑर्गेनाइजेशन के लिए नहीं है खाली, और भी कुछ इंडस्ट्रीज के लिए ये एप्लीकेबल है। जैसे कि अगर कोई सिक यूनिट डिक्लेयर हो गई है या फिर कुछ इंडस्ट्रीज वहां पे स्पेसिफिकली मेंशन्ड है, जैसे कि ब्रिक इंडस्ट्री है, तो इन सब इंडस्ट्रीज में भी यहाँ पे 10% के ही Applicability है। लेकिन हम ब्रॉडली कहें तो मैक्सिमम कंपनीज या ऑर्गेनाइजेशन के लिए ये पहला वाला ही केस एप्लीकेबल होता है। जनरली आपका 12% ही आपको काटना होता है और कंपनी को भी 12% ही जमा करना होता है। तो यहाँ पे अब बनते हैं हमारे दो सिनेरियो। एक सिनेरियो है जहां पे सैलरी लेस देन 15,000 है अगर किसी Employee की, तो उस केस में क्या होगा, उस केस की तो हमने ऑलरेडी बात कर ली है। 12% ऑफ सैलरी Employee की कट जाएगी EPF में और 12% यहाँ पे 3.67% ऑफ सैलरी, जितनी भी सैलरी है, मान लीजिए इस बंदे की सैलरी 10,000 है तो 3.67% ऑफ, ये S1 मैंने यहाँ पे लिखा है सैलरी को, तो S1 हो गया यहाँ पे 10,000, तो 3.67% ऑफ 10,000 यहाँ पे इसका EPF Employer डालेगा। 12% यानी कि 12% ऑफ 10,000 ये Employee का कट जाएगा EPF में।
EPS में 8.33% ऑफ 10,000 चला जाएगा, ईडीएलआई 0.5% ऑफ 10,000 लग जाएगा और एडमिनिस्ट्रेशन चार्जेस भी 0.5% 10,000 के लग जाएंगे। तो ये तो बहुत सिंपल सा केस है जिसकी भी सैलरी 15,000 से कम है। और दूसरा सिनेरियो बनता है अब अगर सैलरी 15,000 से ज्यादा है तो, तो स-, 15,000 से अगर ज्यादा किसी की सैलरी है तो यहां पे देखिए दो ऑप्शन होते हैं Employer के पास। पहला तो वो या तो मिनिमम EPF का ऑप्शन दे देता है, मतलब वो कहता है कि हम तो मिनिमम EPF ही भरेंगे और मिनिमम EPF ही काटेंगे। तो ये मिनिमम EPF कितना होगा, 15,000 होगा, मतलब 15,000 की जो सैलरी है बेसिक प्लस डीए, उस पे आपका EPF कट जाएगा। तो मान लीजिए ये जो सैलरी है किसी बंदे की सैलरी जो 40,000 है, तो यहां पे इस सैलरी से कोई मतलब नहीं है, चाहे सैलरी 40,000 रहे आपका, ये क्योंकि 15,000 से ज्यादा की सैलरी हो गई तो यहां पे EPF 12% ऑफ 15,000 कट जाएगा। और ये 12% ऑफ 15,000 कितना होता है, ये 1,800 रुपए होता है। बहुत सारी कंपनीज में आपने देखा होगा खाली अट्ठारह सौ रुप-, अट्ठारह सौ रुपए पर मंथ ही आपका pf कटता है और उतना ही पोर्शन आपका Employer जमा करता है। और जमा कितना करेगा यहाँ पे 1800 का भी फर्दर बाइफर्केशन हो जाएगा, 3.6567% ऑफ 15,000 आपका EPF में चला जाएगा और 8.33% ऑफ 15,000 आपका EPS में चला जाएगा। और सिमिलरली आपके ये बाकी के चार्जेस भी मिनिमम के हिसाब से लग जाएंगे। तो ये तो हो गया मिनिमम EPF वाला ऑप्शन। अब अगर कोई Employer चाहता है कि नहीं हम ज्यादा बेनिफिट देना चाहते हैं किसी भी Employee को, मतलब सारे एम्प्लॉइज को लेट से, तो वो कहेंगे कि आपके पास ऑप्शन है, आप फुल EPF भी ऑप्ट कर सकते हैं। कई कंपनीज तो दोनों ही ऑप्शन देती हैं कि आप अपना अगर मिनिमम EPF कटवाते हैं तो एम्प्लॉइज का इन हैंड सैलरी जो है वो काफी बढ़ जाती है, लेकिन अगर फुल EPF कटवाता है कोई तो उसकी सेविंग्स अच्छी हो जाती है। जैसा हमने पहले बात की, Interest Rate अच्छा है, टैक्स सेविंग भी काफी अच्छी है, तो उस वजह से आपकी सेविंग अच्छी हो रही है तो आप फुल EPF पे भी जा सकते हैं। अब फुल EPF कटवाने में भी दो ऑप्शन बनते हैं, वो भी हम एक बार डिस्कस कर लेते हैं। पहले ऑप्शन में आपका जो EPF है वो 12% कट जाएगा ऑफ योर कंप्लीट सैलरी। ये जो हमने सैलरी की बात करी S2, अगर आपकी मान लीजिए सैलरी 40,000 है तो 12% ऑफ 40,000 ये आपका EPF कट जाएगा। आपने तो अपना फुल EPF कटवा लिया, लेकिन Employer की जरूरत नहीं है कि वो आपको फुल EPF ही दे, वो चाहे तो अपना मिनिमम पे भी काम चला सकता है, वो चाहे तो 3.67% ऑफ 15,000 दे सकता है, EPS के अंदर अपना 8.33% ऑफ 15,000 दे सकता है और अकॉर्डिंगली वो अपने मिनिमम चार्जेस पे कर सकता है। लेकिन ज्यादातर कंपनीज में आप देखेंगे कि Employer भी उतना ही contribution दे देता है। तो ये वाला एक और पॉपुलर ऑप्शन है। तो हमने ये जो सारे बात करी, पहला पॉपुलर ऑप्शन लेस देन 15,000 के लिए ये हमने देख लिया सिनेरियो 1, और मोर देन 15,000 के लिए ये हो गया एक आपका मिनिमम वाला मिनिमम EPF ऑप्शन यानी कि अट्ठारह सौ रुपए पर मंथ आपका कटेगा और अट्ठारह सौ रुपए ही आपका Employer भी डाल देगा। तीसरा पॉपुलर ऑप्शन है ये वाला, जिसके अंदर बारह परसेंट आपकी सैलरी का कटेगा और बारह परसेंट ही आपका Employer डाल देगा। लेकिन यहां पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, यहां पे जो EPS वाला अकाउंट है इसके अंदर आपको 8.33% ऑफ 15,000 ही डालना होता है, ये यहां पे कैप होती है। तो ये जो इसके ऊपर का जो पैसा होगा, टोटल तो बारह परसेंट करना है, ये जो टोटल है ये तो बारह परसेंट कर देगा आपका Employer, लेकिन ये जो बाकी का पैसा है वो आपका EPF account में चला जाता है। तो बारह परसेंट ऑफ जितनी भी आपकी सैलरी है माइनस eight point three three percent of ये फिफ्टीन थाउजेंड, ये अगर आप घटा देंगे तो आपका EPF के अंदर आपका बाकी का पैसा चला जाएगा। तो अगर आप इस पोर्शन को ऐड करेंगे तो आप यहां पे देखेंगे कि ये भी आपका ट्वेल्व परसेंट ऑफ एस टू आ जाएगा, EPF प्लस EPS. यहां पे मैं लिख भी देता हूं EPF प्लस EPS, ये जो आपका Employer डाल रहा है वो भी आपका बारह परसेंट आ गया है। तो ये इस केस में बारह परसेंट ऑफ फोर्टी थाउजेंड, इस वाले केस में भी आपका Employer उतना ही पैसा डाल देगा। तो ये सारे सिनेरियोज बनते हैं EPF contribution के। मैं उम्मीद करता हूं ये आपको calculation थोड़े अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब मैं आपको एक कैलकुलेटर दूंगा नेक्स्ट video के अंदर, जिसमें आप ये भी कैलकुलेट कर पाएंगे कि रिटायरमेंट में आपको टोटल EPF का कॉर्पस आपका कितना बन जाएगा। तो वो video भी आप जरूर देखिएगा। ये video अगर आपको अच्छा लगा तो इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स के साथ भी, जिससे उनको भी इसका बेनिफिट मिल सके। अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे से सब्सक्राइब करके अपने फोन में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, जिससे आपको लेटेस्ट video का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो मिलते हैं अगले एक ऐसे ही इंफॉर्मेटिव video में, तब तक सीखते रहिए, कमाते रहिए और हमेशा की तरह खुश रहिए।